नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डाक्टर सुनील सत्यार्थ आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिव्य स्वसारी वटी के बारे में दिव्य स्वसारी वटी पतंजली की एक आयरवेदिक आउसदी है आज की वीडियो में हम इस आउसदी की रिव्यू करेंगे आपको बताएंगे कि यहां कितने रुपए कियाती है इसमें कितने टेबलेट होती है और इसके कौन-कौन से आयरवेदिक फायदे हैं क्या इसके कोई साइड इफेक्ट भी है और कितनी मात्रा में इसकी लेनी है तो आयए वीडियो को सुरू करते हैं और जानते हैं दिब्य सुसारी वटी के बारे में सबसे पाले हम जानते हैं कि दिब्य सुसारी वटी को किन-किन विमारियों में उपयोग किया जाता है किबिस सरीवटी को फेफडे से सम्मंधित किसी भी प्रकार की अगर समस्या हैं तो उसमें इसका प्रयोग हम कर सकते हैं जैसे कि आपको सरदी या जुखाम की समस्या है इस किशी भी प्रकार की खांसि है चाहे वो सुखी खासी हो या गिली खासी हो अस्थमा की सिकायत है टीबी के रोगियों के साथ ही respiratory disease के जो रोगी होते हैं वो भी इस आउसदी का प्रियोग कर सकते हैं इस आउसदी का प्रियोग रोग प्रतिदोधक्षमता बढ़ाने के लिए भी किया जाता है अगर कफ के वज़ा से आपको सांस लेने में किसी प्रकार की समस्या हो रही है तो उसमें भी इस आउसदी का प्रियोग किया जा सकता है आईए जानते हैं कि इस आउसदी की कितनी मात्रा लेनी होती है दिब्य सोसारी बटी की दो गोली सुबे और दो गोली साम को गुन्गुने दूद या गुन्गुने पानी के साथ लेना हित कर होता है अगर आपकी बिमारी या जो समस्या है वो जादे गंभीर है तो आपको इसकी दोदो गोलिया, सुबे दोपर और साम, ठीक दूद और गुनगुने पानी में से किसी एक के साथ आप ले सकते हैं इसके साइड इफेक्ट अभी तक इसके कोई खास साइड इफेक्ट नहीं देखे गए हैं लेकिन फिर भी दस साल से कम उम्र के बच्चे और गर्वती महिलाओं को इसका सेवन नहीं करना चाहिए यह आउशदी 120 रूपए में आती है और इस गिब्वे में इस आउशदी की 80 गोलिया होती है आप इसे नजदी की आयरवेदिक श्टोर से ले सकते हैं पतंजली स्टोर से इसको मंगा सकते हैं या आप चाहें तो आन लाइन भी इसकी खरिदारी कर सकते हैं इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बाक्स में दे दिया है आप वहां से जा करके इसे एमे जौन से भी परचेज कर सकते हैं तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट कर जरूर बताईएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद बंदे मात्र